नमस्कार न्यूस वन इंडिया देख रहे हैं आप मैं हूँ आपके साथ कोमल गंवार देभूमी की शुरात करेंगे तो दहरादू उनसे खबर जहां चमोली सड़क हाथसे पर सीम तरवेंद्र ने संग्यान लिया है बता दे हाथसे का संग्यान लेते हुए गंभी रूप से घालो का यहाँ एम्ज रिषिकेश में इलाश करवाने की बात कही गई बता दे सीम तरवेंद्न में गाहलों के इलाज के दिशा निर्देश भी ने दिये घालों के स्वास्त लाबगी उन्ध कामना की है बता दे देवाल सुलाय कोड सडक हाथसे में 5 लोग घाल हुए थे 100 मीटर गहरी खाई में जागे री थी कार कारसवार 5 लोग घाल हुए थे दो की हालत गंभीर बताई जा रहे है गंभीर रूप से घालों को एरलिफ्ट से एम्स लाय गया है आपको बता दे संबन्दित जिकसाधिकारियों को सियम तर्वेंदर दे निर्देश दिये है सियम तर्वेंदर सिंग्रावत में खुद संग्यान लिया है इस हाथसे का हाथसे में 5 लोग घाल थे और 2 की हालत बेहत गंभीर बताई जा रहे है गंभी रूप से घालो को यह लिफ्ट से एम्स संबन्दित जिकसाधिकारियों से बात की रहे रेजिदेंट एडिटर फाहिम तना माइस साथ ओन लाइन पर जुड़ गया है फाहिम यह जो संग्यान लिया गया है से एम्स की तरफ से क्या क्या देशा निर्देश दिया और क्या कुछ किया जा रहा है उनके बाद दिके इस दुरगशना को लेकर के तरफ जहां से एम्स ने तुख वेस्ट गया था महीं कि इलाज के लिए तुरंत सरकारी हलिकॉप्टर मुहया कराया गया और इनको इलाज के लिए विवस्थाय कराये गई और सीम ने इसको काफी जो घायर हुए है उनकी कारवाई करते हुए एम्स भेजा है उनको इलाज हो सके इसलिए चिकिस्वकों को भी दिशा निर्देश दिये हैं तो यह महत्वपूर्ण बात है कि दुरगटना हुई तो दुरगटना तो अब दुरभाग की वस्थ हो सकती है लेकिन दुरगटना के बाद इलाज की क्या विवस्था है और उस पर आख किस तरह से गंभीरता से कदम उठाय जाए यह महत्वपूर्ण होता तो एक बड़ी जा रहा है उनकी तबियत ठीक है स्वास्त्र सुधार है जो घाल सटाल भेजे गए हैं जो एमस में भेजे गए हैं जी ठीक है चलिए बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी हम तक पहुचाने के लिए तो गंभी रूप से जायलों को एयर लिफ्ट करके एमस में भर दिकाया है बता दे दाम को लेकर पध्यात्रा निकाली गई है पध्यात्रा में कॉंग्रेस प्रदेश अध्यश प्रिकम स्पिंग शामिल रहे हैं वहीं पध्यात्रा में कॉंग्रेस ने बीजेपी सरकार के खुलाफ नारेबाजी की है तो पेट्रोल डीजल के बढ़ते दामों से जन इसक्रिके से महंगाई को लेकर कॉंगरस हावी होती नज़रा रहें कॉंगरस के प्रदेश अध्यक्ष प्रूताम सिंग इस पध्यात्रा में शामिल रहे और इस पध्यात्रा के मार्ढ्यम से बीजेपी सरकार के खलाप जमकर नारेबाजी की गई अधियां जो निकाले की उतस्वीर आपको सब दिखा रहे हम स्क्रीन पर तो नारे लगाते हुए नजर आ रहे हैं आपर तमाम कारिकरता कहते हुए नजर आ रहे हैं कि पेट्रूल डीजल की कीमत कम करो तो इन नारों के साथ ये पध्यात्रा निकाली गई है तो ये बोट्स दी आप देख रहे हैं मोदी जी से कहना चाहता हूँ नजर बेल में मोदी आके खूल लो नेपाल में ऑ डीसल के क्या धाम है आपके सामने अ आज इसह होने लगेङ नेपा से जो देश हम पर आश्रित है उस देश में पेट्रोल डिजल के दाम कम है बांगला देश को देखो श्री लंका को देखो पाकिस्तान को देखो कि क्या हो गया कि हिंदुस्तान में जो है लगातार पेट्रोल डिजल के दाम बढ़े गैस के दाम बढ़े हैं यह तो पूरी तरीके से केंद सरकार की बिफलता है और करीब आदमियों पर प्रहार करने का काम के अंदर में बैठी सरकार कर रही है और राहूल गांदी जी ने ठ दिन मौजूद रहे जिन्होंने कहा कि बीजेपी की जरफ से जिस तरीके से महटाई बढ़ाई जारी उसको लेकर ये पद्यात्रा निकाली गई है और इस पद्यात्रा में साफ कहा गया पेट्रोल डिजल के दामों को कम करो बढ़ते हुए दामों को लेकर यह अल्ला बोल ब्रहमलीन स्वामी डॉक्टर श्याम सुंदर्दास महराजी का जन शताबदी महतसव बड़ी धूमधाम के साथ मना गया तो वहीं उनकी याद में बनाये गए भवन का लोकारपन भी किया गया नवनिर्मित भवन का नाम भी श्याम सुंदर्दास भवन लखा गया भवन के लोकारपन के मौखे पर श्याम सभा का आयोजन भी किया गया जिसमें कैबिनेट मंत्री मदन कौशिक पतंजली योग पीच के महामंत्री आचारे बालकृष्ण सहिक बड़ी संक्या में साधू संतों और उनके अनुयाईयों ने उनके चिक्र पर पुश्प अर्पित कर को अज पुचह पुरhrदेबजी के जन्म सतावदी मौश्प है और आज उनका स्वाता ऌफ़ा ने के कारण उनिंहीं के निमित्त भवन बनाए गया था और श्यामसुंदर नाम भी दीया गया है उन्हें को शमर्पित है और आज से इस भवन का लोकारपण किया गया है पुझे गुर्देब जी हमेशा समाज के लिए काम करते थे समाज के लिए जीते थे समाज हितमे ही सारा काम करते थे संस्कृत और संस्कृति की रक्षा के लिए उन्हें पूरा जीवन लगाया है समाज के उत्थान के लिए हमेशा उतत्पर रहते थे चाहे छोटा कारिकम हो चाहे बड़ा कारिकम हो हरे कारिकम में पहुंच करके अपना योगदान देते थे उनी योगदान को देखते हुए पुझी गुर्देप जी के नाम से यह भवन बनाये गया है और आगे आने वाले लोग का लोकारपन के कारिकरम में मैं बस्तित्वाँ हूं पुझी स्यामसुंदर दास जी ने जीवन भर समाज को एक दीशा देने काम किया उन्होंने अनेक चेत्रों में उलेग ने काम किया संसकर्ट जगत में इतना बड़ा काम किया कि आज अगर हम देखते हैं हंदा खंड के अगर संस्कृत में जितने काम हुए हैं अगर कोई प्रेरग के रूप में काम किया तो पुझ्य सास्त्री जी ने काम किया जी महराज की सव्वी जैनती के आउसर पर आज यहां पर एक जो स्यामसुंदर भवन का लोकारपण के कारी करम में मैं बस्तितुआ हूं पुझ्य सामसुंदर दास जी ने जीवन भर समाज को एक दिशा देने काम किया उन्होंने अनेक छेत्रों में उलेगने काम किया संस्कृत में उन्होंने इतना बड़ा काम किया कि आज अगर हम देखते हैं उत्रा खंड के अंदर अगर संस्कृत में जितने काम हुए हैं अग क्या कुछ खास और रहा है तो यहां पर प्रोग्राम में सिरकत की और अगे की बात करें कुछ दिशा निरुदेश कुछ इस दौरान कुछ फैसलिया है बिलकुल यहां पर आने वाले जो लोग है जो क्योंकि है कि पंफें के आपने बहुत बड़ी जो आईर्य वेज को लेकर भीशूदेश से लोग आते यहां पर आते हैं योग साधना के लिए भी याशाइऑ तो उनी की याद में आज यहाँ पर इस भवन का लोकार पढ़ किया गया और उनके नम से भवन भवन बनाया गया है जी ठीक है चलिए बहुत शुक्रे तमाम जानकारी हम तक पहुचाने के लिए एक दिन पूर्फ पतंजली योग पीच ने दिली में आयुश मंत्राला के सामने कोरोना की नई दवा को लौच किया है पतादे कोरोनिल और भारत सरकार की कोवैक्सिन के विशे में बात करते हुए पतंजली योग पीच के महामंत्री आचारे बालकृष में कहा कि कोविट से बचाओ के लिए वैक्सिनेशन जरूरी है लेकिन उसके साथ कोरोना से बचाओ को दवाई भी जरूरी है जिसका काम कोरोनिल कर रही है उन्होंने कहा कि भारत सरकार द्वारा लगाई जा रही कोवैक्सिन कोवेट-19 के लिए जो वैक्सिन लगाई जा रही है evalu के बचाओ के लिए जरूरी है को रोच चुप अब और भी अच्छी तरह से लोगों का जीवन बचाएगी पर यह पूरी तरह से देखिए जो वैक्सिन है वो प्रिवेंशन है प्रिवेंशन का भी अभी कितने लंबे समय तक के लिए बचाव होगा या भी भविश्य के गारत में हैं तो वेक्सिनेशन की आवशकता अपनी जगह पर है पर वेक्सिनेशन के साथ में ट्रीटमेंट भी बहुत जरूरी है और आईरवेट से जुड़ी हुई चीज और आईरवेट को पूरी दुनिया में पहुंचाने के लिए स्थापित करने के लिए एक बड़ा मिल का पत्थर भी ये करेगा लोगों की जीवन को बचाने में भी अभी तक करूनेल ने लाखों लाखों परिवारों के जीवनों की रक्षा की है और आगे और भी जो लोगों के जो शंता के बादल थे उनको हमने पूरी तरह से निर्मुल कर दिया है और उन्होंने सोशल मीडिया पर पोस्ट करते हुए कहा कि वर्ष 2008 में जब मैं प्रदेश का क्रिशी मंत्री था तो सीमांत जन्पत चमोली में मेरी मुलाकार शीमती विश्वेशरी देवी से हुई थी उन्होंने बड़े तारकिक धंग से ये बात रखी थी कि पती की संपती म महिलाओं को बराबरी का अधिकार होना चाहिए महिलाओं को अपने पती की संपती पे अधिकार का पूरा फैसला दिया गया उसको लेकर ये जानकारी साजा किये और बता दे इस फैसले के तहत महिलाओं को वो संपती बेश में और उस पर पूरा अधिकार होगा मेरें को संपत्ति में बरावरी का अधिकार मुख्यमंत्री ने जो दिया है आप में भूत खुशु कि जब मुख्यमंत्री कि आए थे दोजार साथ आड में तो मैंने उनसे रिक्वेस्ट टी कि हम महें लो को बैंक वाले बोले कि तुम इतना अच्छा काम करते हैं लेकिन रि पूरी महलों को मैंने बात बोली तो मुझे बहुत बहुत दील में था पीला महलों के लिए, यह भूरा हुआ, मैं इसके लिए बहुत बहुत भन्याबाद देना चाहिए मोगय मंत्री जी को और अपने जो पूरी महलों को मैंने यही बात बोली तो मुझे बहुत अच्छा लगा आज मुख्या मंत्री जी ने पूरा लोग काम ने बोला कि भाई यही बात बरावरी का दर्जा मिलेगा महला पूरुस को बहुत बहुत धन्याबाद बहुत बहुत धन्याबाद मुख्य अखाडों में लगने वाली धर्म दोजा अखाडों में पहुंच चुकी है। अखाडों में निरंजनी अखाडे के सचिव मेंत रविंद्र पूरी ने बताया कि अखाडे की धर्म दोजा की लकडी अखाडों में पहुंच चुकी है। और मुख्य प्रसाद इसमें गुड़ो चना होता है। और सभी अखाडे द्वारे सभी प्रसाद से महर सब को निमंतर दिया या था सभी लोग आएंगे एक बेंड़ वाजाओं। जो धर्म दोजा की लकडी आ गई है और ये करीबन जो लकडी हमारी करीबन सो फुट होनी थी चाहिए। परंतों ये लकडी समय हमारे पास अशी फुट है क्योंकि इसमें जो बावन हाथ हमारे होते हैं। बावन हाथ पे बंड़ इसमें लगाया जाता और ये बावन मनियाँ हमारे फुट होता है। कोब बंदिश में जरूर में जरूर्ज निकाल कर प्रदशन किया है जहां प्रदर्शन में गाड़ीयों को राची से खीछी नजराये ओपर सिलिंडर भी रखा हुआ है पेट्रोल डीजल के बढ़ते दामों को लेकर भी प्रदर्शन किया गया और साथ ही कॉंग्रेस की तरफ से यहला बोल ना सर्फ पेट्रोल डीजल की कीमतों को लेकर बलकि गैस सिलिंडर के दामों को लेकर भी थाल करों केंडर सरकार और कहें तीन काले कानूं जो केंडर सरकार ने बनाये और 70 कले करोड़ की वो इसक बिरोद कर रहे और जिस किशान के कानूं बनाए गया वो साफ मना कर रहा कि यह हमारे हित्वे नहीं है तो भही यह जबर्दस्ती यह दादागिरी किस बाती पहली तो यह बात दूसरा आज आप देख लिजिए महेंगाई चरम पर है गैस सिलंडर के आप दाम देख लिजिए डीजल और पेट्रोल के आप दाम देख लिजिए आसमान चूर है हम लगातार के इंदर सरकार से मांग कर रहे है राज सरकार से हम लोग मांग कर रहे है कि आप जो इतनी बड़ी जो आपने बेरोज़गारी इस प्रदेश में पैदा कर दी है महेंगाई आज चरम पर है माताएं बेहने उनके सरका बोज़ कम नहीं हुआ आज 900 रुपे का गैसलेंडर आ रहा है और 18 रुपे उसकी सबसीडिय आ रही हम लगातार देश पे अखिल भारते कॉंग्रेस कमेटी की राष्टे अडेक्स आज पूरे जनपद और प्रदेश में आज हम कॉंग्रेस के लोग आज सड़कों पर है अरिदोर सिखापर जहां बहादरबाद टोल प्लाज़ा पर हंगामा देखा गया टोल प्लाज़ा पर चौथे दिन व्यापारियों ने प्रदेशन किया है तो हरिदोर से एक खबर जहां बहादरबाद टोल प्लाज़ा पर हंगामा हुआ है टोल प्लाज़ा पर चौथे दिन व्यापारियों ने प्रदेशन किया तो बच्चास पीसदी छूट देने की मांग को लेकर सड़क पर उतर चुके हैं व्यापारी टोल कंपनी पर व्यापारियों ने मनमानी करने का आरोप भी लगाया तो बहीं हंगामा जैसे जैसे बढ़ रहा है वैसे वैसे पुलिस बल भी यहां भारी संख्या में देखा गया और खबर रिशिकेश से जहाल अच्छी वाला टोल प्लाजा पर प्रजर्शन हुआ पता दे दून तिराहे पर व्यापारियों ने हंगामा काटा है सड़क का काम पूरा ना होने पर भी टेक्स वसूला जा रहा है व्यापारियों का कहना और साथी ये भी कहा व्यापारियों में कि एलिफेंट कोरिडॉर में नियम विरुद टोल प्लाजा पनाया गया है सानी लोगों को टोल प्लाजा में छूट देने की मांग की गई है इस दौरान मांगे पूरी नहोने पर उग्र आंदोलन की जेतावनी दिये प्रदर्शन को देखते हुए भारी पुलिस बल यहां तैनात किया गया है कल से ही दोईवाला का जो मार्ग है जो देरगुन जाने का मार्ग है वहाँ पर टोल सरकार के द्वारा सुरू किया गया है और क्योंकि टोल का एक नियम है जब तक आपका 100% कारिया पूरा नहीं हो जाता तब तक आप टोल नहीं ले सकते टोल पलाजा का इस्तवाल नहीं कर सकते लेकिन एक इपलर साई के रूप में राष्ट्या राजमार्ग विकास प्राजिकरा के द्वारा जो ये टोल लगाया गया उसका हम इसले पर रोध कर रहे हैं और हरिद्वार से इस वक्त की बड़ी खबर हाथी के हमले से वन कर्मी की मौत हो गई जहां हाथी के हमले के बाद ये मौत होई है तो हरिद्वार से इस वक्त की बड़ी खबर फलाल देभूम में बागी खबरों के लिए देखते रहे न्यूस वन इंडिया नमस्कार